Hello friends, pharma capital में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम रविंद्र और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बोतल पैकेजिंग से रिलेटेड बोतल लेबलिंग मशीन के इंटरव्यू के क्वेश्चन और आंसर्स का। सो फ्रेंड्स, यदि आप बोतल लेबलिंग मशीन से रिलेटेड कोई इंटरव्यू अटेंड कर रहे हैं सो आपसे क्या क्या पूछा जा सकता है। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप जिस किसी लेबलिंग मशीन को ऑपरेट करते हैं या फिर सुपरविजन करते हैं सो आपको मालूम होना चाहिए कि उस मशीन का मॉडल क्या है, मेक क्या है और उस मशीन की मैक्सिमम स्पीड क्या है जो कि बीपीएम में रहेगी, बोतल पर मिनट में। अब फ्रेंड्स, इसके बाद हम बात करेंगे उस मशीन से रिलेटेड चेंज पार्ट के बारे में। So friends, bottle labeling machine में यदि कोई चेंज पार्ट रिक्वायर्ड होते हैं सो वो होते हैं रैप प्लेट और रैप बेल्ट असेंबली। ये चेंज पार्ट ही है, बहुत सी मशीनों में नहीं भी चेंज करते हैं क्योंकि सिमिलर चल जाते हैं इसलिए हम ऑपरेट कर लेते हैं, बट ये चेंज पार्ट में आता है। इसके बाद हम करेंगे स्क्रॉलर या सेपरेटर। सो अब इसमें क्वेश्चन क्रिएट हो जाता है कि भाई हमें कहाँ सेपरेटर यूज़ करना है और कहाँ स्क्रॉलर यूज़ या टाइमिंग स्क्रू यूज़ करना है। अब यहाँ पे मैंने दो वर्ड यूज़ किए, टाइमिंग स्क्रू या स्क्रॉलर। सो फ्रेंड्स, इन दोनों का मीनिंग एक ही है, ये दोनों एक ही चीज़ है, डिपेंड करता है कि आप कौन से टर्म का यूज़ करते हैं। और इसके अलावा जैसे हमने बोला सेपरेटर का, सो फ्रेंड्स सेपरेटर हम यूज़ करते हैं बिग साइज़ के बोटल्स के लिए, और जो स्मॉल साइज़ के बोतल रहते हैं like thirty C C, forty C C, sixty C C, hundred C C, so इनमें हम क्या करते हैं, स्क्रॉलर यूज़ करते हैं। अब एक क्वेश्चन यहाँ क्रिएट होता है कि भाई हमें स्क्रॉलर ही क्यों यूज़ करना है, हम सेपरेटर से भी कर सकते हैं। जी नहीं फ्रेंड्स, होता क्या है कि जब हमारा छोटा कंटेनर्स या छोटा बोतल होता है उस टाइम पे मशीन फुल स्पीड में रहती है और हमारे सेपरेटर स्क्रू या टाइमिंग स्क्रू का जो वर्क है वही होता है कि दो बोतल के बीच में एक प्रॉपर गैप को मेंटेन करना, लेकिन जो कि सेपरेटर प्रॉपर नहीं कर पाता है। इसीलिए हम सेपरेटर को क्या करते हैं, बिग साइज बोटल्स में यूज करते हैं और स्मॉल साइज में एक बेटर आउटपुट के लिए हमें स्क्रू या टाइमिंग स्क्रू या स्क्रॉलर को यूज करना होता है। सो फ्रेंड्स, मेन इसका ये रीज़न होता है, यानी आप कुछ इस टाइप से इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। सेकंड बात करते हैं फ्रेंड्स इसके स्पेयर पार्ट्स की, कि हमें आखिर किन किन स्पेयर पार्ट्स की रिक्वायरमेंट हो सकती है। सो फ्रेंड्स, लेबलिंग मशीन में हमारा जो रैप प्लेट है, रैप प्लेट में लगे पैड की हमें रिक्वायर्ड हो सकती है, क्योंकि होता क्या कई बार उसमें लेबल बार बार चिपकते हैं और उस ग्लू की वजह से वो जो पैड है वो ख़राब हो जाता है, सो हमें उसको रिप्लेस करना पड़ जाता है। और इसके अलावा यदि आप एक टेक्निकली अपना स्पेयर पार्ट में कुछ पार्ट्स रखना चाहते हैं सो आपको फ्यूज बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड होते हैं, लाइक टू एम्पियर के, फोर एम्पियर, सिक्स एम्पियर और टेन एम्पियर, इस साइज़ के फ्यूज़ आपको स्टोर करने पड़ेंगे। ये लगते हैं क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि फ्यूज़ हमारे ख़राब हो जाते हैं, सो आप इजीली इनको रिप्लेस भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, बात करेंगे इसके अलावा कोई मेजर स्पेयर पार्ट की रिक्वायर्ड नहीं होती है लेबलिंग मशीन में। और अब हम बात करेंगे इसके अलावा कि लेबलिंग मशीन में मोस्टली क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। कई बार आपसे इंटरव्यू पूछा जाता है कि भाई एक प्रॉब्लम बताइए, जो आपने फेस की हो। सो चलिए मैं आपको एक प्रॉब्लम बता देता हूँ और साथ ही उसका एक बेटर आंसर भी दूंगा। सो फ्रेंड्स, प्रॉब्लम आप बोल सकते हैं भाई labeling machine में कई बार क्या होता है, डबल लेबल लग जाता है। अब इसमें क्वेश्चन ये क्रिएट होता है कि भाई डबल लेबल कैसे लगेगा। सो उसका रीज़न ये होता है कि दो लेबल के बीच में यदि प्रॉपर गैप नहीं है, यानी टू एम एम से कम का भी गैप होता है, सो जो गैप सेंसर है वो क्या करता है, उसको एक ही लेवल कंसीडर करता है और डिस्पेंस हो जाता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन आएगा तो फिर कैमरा क्या कर रहा है, भाई कैमरा भी तो रिजेक्ट करेगा ना। जी नहीं, ऐसी सिचुएशंस में क्या होता है कि जो कैमरा है वो भी एक गैप सेंसर पे ही ऑपरेट होता है। बहुत सी कंपनियां लुइस कंपनी का यूज़ करती हैं, बहुत सी कंपनियां सिक कंपनी का यूज़ करती हैं। सो ये जो कैमरे हैं इनका भी एक स्पेसिफिकेशन होता है कि भाई कितना मिनिमम गैप होना चाहिए। सो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है कि जो सिंगल इमेज है उसको टीच करके भी वो आगे जा सकता है, मे बी पॉसिबल है। आप अगर चाहें तो आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन में ये ट्राई करके भी ट्रायल लेके देख सकते हैं। सो ऐसी सिचुएशंस में ये हो सकता है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, ऐसा पूछा जाता है कि भाई ठीक है ये तो आपने प्रॉब्लम बता दिया, तो अब इसका सॉल्यूशन क्या है, हम क्या कर सकते हैं। सो हम ऐसा बोल सकते हैं कि भाई हमारा जो गैप सेंसर है या तो हम उसको अपग्रेड करें, एक लेटेस्ट गैप सेंसर लगाएं जिसमें कि उस लेवल का हम लेंथ टीच करवाएं, जिससे क्या होगा कि कभी यदि लेवल का लेंथ बढ़ता या कम या छोटा होता है या ज़्यादा होता है, सो ऐसी सिचुएशन में जो गैप सेंसर वो खुद ही उसको रिजेक्ट कर देगा। अब सेकंड ऑप्शन क्या है, सेकंड ऑप्शन ये है कि हमें जो प्रोडक्ट सेंसर है उसको भी डायमीटर के अकॉर्डिंग रखना पड़ेगा, ताकि फॉलन बोतल या फिर कई बार सेटिंग का भी इशू होता है, जैसे कि अपने गाइड ट्रे को क्या किया, हल्का सा टाइट रखा है, सो कंटेनर वहाँ जाके रुक जाता है और आगे नहीं जाता। देन जब सेवल, अ, सेकंड लेवल भी डिस्पेंस होता है तो वो भी उसी पर ओवरलैप हो जाता है। सो ऐसी सिचुएशन बना करने के लिए या ऐसी सिचुएशन से बचने के लिए आपको मोस्टली अपनी मैकेनिकल सेटिंग पे भी ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि फ्रेंड्स इसकी सेटिंग बहुत मैटर करती है। अब सेटिंग कैसे करें वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको जरूर बताऊंगा कि भाई labeling machine सेट करते टाइम आपको कैसे सेट करना है, यानी बोटल्स को किस पोजीशंस पे पिल विलेट से सेट करना है ताकि डबल लेबल या रिंकल जैसे प्रॉब्लम्स ना आए। फ्रेंड्स यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले हमारे लेटेस्ट वीडियोस आपको मिल सकें।